हम तो तुम्हों का स्थीती खराब ऐस्तिती वहां का जो तामीर लोग कहना कि बिहारी सब भागो और यहां तुम लोग आ गया है तो हम लोग भे रोजगारी हो गये हैं तो हम लोग का बिहार में कुछ रोजगार नहीं है नमस्कार आप देख रहें News relatives और में हुसमित आपके साथ बिहार की असमिता की बात करने वाले बिहारीयों के पक्ष में अपना काम दिखाने वाले जो नेता है बिहार के अभी जो इस्तिति बन रही है बिहार की काफी भ्यावा है मैं बात कर रहा हूँ तमिल नाडू की तमिल नाडू में बहुत सारे बिहारी लोग फसेवे हैं दिवासी लोग फसेवे हैं जिनको अपनी जान का खत्रा हो गया है मैं आपको बता दूँ कि अभी कुछ वीडियो सोसल मीडिया पर चल रही है जिसमें काफी बेरहमी से लोगों को पीटा जा रहा है और उनकी हत्या की जा रही है मैं मौजूद हूँ अभी जमुजिला में ज लेकिन अभी जो सूचना मिल रही है यहां पर आने के बाद कि बहुत सारी लोग अभी भी फसे हुए हैं एक लड़का है अर्मान जो इसी पंचायत के लड़का है जो कि अभी भी रास्ते में है वो अभी तक घर नहीं पहुँच पाया है कल मेरी जब उनसे बात हुई थी तो वो काफी सहमा हुआ था डरा हुआ था मैंने उसको बोला था कि आप वीडियो बनाके भेजिये लेकिन वो डर से वीडियो भी बना करके नहीं भेज पा रहा था तो मैं अभी मौजूद हूँ पोहे में पोहे के लोग हैं जो कुछ मज़ूर जो वापस आ चुके हैं ले तिरपूर का क्या महौल है तिरपूर में महौल तो गड़बरे ठीके चल रहा है तो वहापे आने में क्या दिकत हो रही थी क्या जैसे टेंपू नहीं मिल दिकत तो नहीं हुआ करके टीशन पहुंच गया जी तो कोई ऐसे कोई बात नहीं हुआ लेकिन त्रिपूर में बहुत लोगों की हत्या होने की बात वह रही है सिकंद्रा में एक लड़का है रविदास जी का पुत्र है उनकी हत्या हो गई दधौर में एक जादब जी का पुत्र है उसकी भी हत् जूँन अधमी ंबो Mỹ का रह रहा जितना में काम कर रहे हैं ऊत्तना में काम व्यारी लोग करोगे तो ठीक है नहीं तो सबका एannel को भागेका भी हरी नै तो इस तो में कि पूराइन में और जमूई-जिला की कितने लोग होगे आपको कुछ कितने लोग होगे आपको कुछ आइडिया होगा आइडिया नहीं है लेकिन है आद्मी बहुत आद्मी आप लोग तो कैसे भी आगए वो लोग उन लोग की कैसे दिया अभी इस्तिति पूरा खराब है चल रहा है पूरा खराबी इस्तिति गाड़ी नहीं मिल रहा है बस नहीं मिल रहा है चुछ नहीं दख यह देख आया और पहुत है की जो पुलिस है यह कोई मदद नहीं पाला अदर में चल गया या औी आखाสतच हम लोग आये है ये लेकिने कुछ आद्मी करता है कि यहां से बढ़ चलो और भी कुछ लोग है किया नाम है बिटाब का इतलिज कमारР कैसे आए हम सब कोई दिकत नहीं हुआ, तो टृपूर और कोईमबतूर में कह रहे हैं कि वहां पर बहुत हिंसा हो रहा है। तो ट्रिपूर के बारे बताया रहे कि वहाँ पर जाद घटनाए हो रही है वहां कुछ दिकत नहीं हो रही है तो जैसे तमिल नाडु में बहुत सारे जिला हैं बहुत जिलों में पर कापी भ्याव है जो भी जो दो मजणूर है वह वापस आया है taller से में थे एक जो ययूबर के बारे में पता है कि वह शहुंचा नहीं है आपका क्या नाम है? धर्मेंद रुकumar क्या लग रहा है अब नाडू में रहे हैं? बहुत वहां का अस्तिति-खराब है आस्तिति-वहां काईसा है वहां नहीं कप वहां का यहां से बिहार से लज़य कातेisu इसी बज़े से हुआ है मतलब लोग का पूरे तामिल को कहना है कि सब बिहारी अपना देश हम से मतलब यहां हम लोग बेरोजगार हो गए तुम लोग अपना देश में रोजगार मांगो और नहीं तो हम सब को मारेंगे यहां किसी को आने नहीं देंगे जाने नहीं देंगे और मतलब जो है कि अपना अपना देश में रोजगार करो हम लोग कहा जाएंगे रोजगारी हो जाएंगे तो तो यहां का सरकार को चाहिए नहीं निती की माल लिया जाए हमारा जो है यहां का बेटा इतना जाता है धूर कमाने के लिए और मरना करतना पड़ता है तो सरकार हमारा यहां रोजगार दे हमारे को बेरोजगारी के कारण हमको वहां जाना पड़ता है बिहार में जो पलायन है पलायन रुक नहीं रहा है चाहे लालू यादव की बात करें या नितिसकुमार की बात करें लगाता तीस वर और बुज़ोंग दर्वाजे पर बैठे रहते हैं और जवान जो लोग होते हैं वह गाओं गाओं इस canal से बहुत वह किया पो Southeast लग ना पर आपनी ने करक्ते हैं अर्वरे यहां पर आक शॉड़ा कंश कर। पेट के लिए और लोग को कर रहा है और क्या कहसे सरकार से क्या गुवार्ड लगाई सरकार अपना अंके समतर है परक्राई सर्कार होता है. लिए गये हुए है उसमें लगबग 20-30 आदमी आए हुए है वाकी लोग फसे हुए हैं और हमारे बगल के जाऊंसा सरमा है उसमें भी महादलित ट्वला है तो उसमें लगबग 20 वक्चा वहांसे भी और बगल में मेरा प्रिंडा है वहां से कम से कम तो एक सो से बेसी डिट वहां से होगा, तो सरकार से ही गुजारीस है कि वहां सबी जो फसे हुए बिक्ती है, सब को सुरच्छित लाया जाए, और हमारे बिहार में ही रोजगार का कुछ अथी लगाया जाए, क्योंकि बिहार तो हर एक जगह रहता है और बिहारी से काम बिना नहीं होता है बाहर में तो उसलिए सरकार से आगरा है कि सभी बिहारी को बिवस्था बिहार में ही किया जाए क्योंकि बाहर जाने के बाद भी लोग खटता भी है पैसा भी मजदूर कम देता है उदर से मार को भी भागाता है तो इस्तिती तो थोड़ा नाजुक तो होता जा रहा विहारी लोग को, इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए, और सभी सरकार से गुजारिस है कि जो ब्यक्ति फशे हुए उनको लाने का सरकार को जल्दी से जल्दी थोड़ा अथिक करें. तो देखिए अगर बिहारी की बात करें तो बिहार की जो लोग हैं दूसरे श्ट्टों में जाकर दूसरे देशों में जाकर बिहारी का दबदबा है हर छेत्र में हर फिल्ड में लेकिन यहांका मज़दूर वर्ख है वो मजदूर वर्ग अभी भी पलायन कर रहा है बिहार से बाहर किसी दूसरे राज्य में जाकर बात करें महराज की तमिलनाड़ु की दिल्ली की पंजाब की या फिर बैंगलौर की करनाटक की सब जगह आपको बिहारी मजदूर मिल जाएंगे तो इनलों का कहना है कि बिहारी तो हर जगा आगे है लेकिन हमारा जो बिहार है इतना पीछे क्यों है जो सरकार है वो यहां बिहार में हमें रोजगार मुहिया क्यों नहीं कराती है जो सरकार यहां पर लगातार तिस साल से लालियोदेव की सरकार है और नितिस कुमार की सरकार है मजदूरों के लिए क्या कर रही है ये एक बड़ा question mark बनता दिख रहा है फिलाल और जो यहां पे लोग हैं जिनके लोग बाभी भी बहार फसे वे हैं तमिल नाडु में यहां पे एक पिरिंडा गाउं है खास करके यह जो पोहे पंचायत है पोहे पंचायत से ही लगबक से स्रिपक्च बिजय कुमार समयना ने सवाल उठाया है और नितिश कुमार ने बिहार के डिजीपी आरस भट्टी को आदेश दिया है कि क्या सब कुछ चल रहा है तमिल नाडु में जरा इसको देखिए अलाकि अब बिहार सरकार इसको लेकर के क्या कदम उठाती है यह देख क्या है यह भी आरस पिजीपी आरस पिल रहा है जराखिब देखिए रहा है।